हेलो, नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं VijayJakhal BansalMath lecturer Jakhal block district Fatehabad से, हरियाणा एजुकेशन डिपार्टमेंट। आज हम अपनी मैथ की क्लास के अंदर कुछ सीखेंगे। प्यारे बच्चों, जो आज हम शुरू करेंगे हमारे पास हमारी क्लास टेंथ का, ठीक है, हमारा जो सेकंड चैप्टर है बहुपद, ठीक है, मीन्स पॉलिनोमियल, उसी की हम एक्सरसाइज 2.2 करेंगे आज। इसके पहले क्वेश्चन में देखें आपको क्या कह रहा है। इसके हमें कह रहा है कि निम्न द्विघात बहुपदों के शून्य ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। आपने उदाहरणों में देखा होगा इनको, ठीक है, शून्य ज्ञात करने समझे होंगे, और इसके साथ साथ आपने क्लास नाइन्थ में इनको समीकरणों के रूप में भी सीखा होगा गुणनखंड बनाने, ठीक है। अब उन्हीं गुणनखंडों से अगर आपने बहुपदों के रूप में इसके गुणनखंड बनाने सीखे हैं तो हम वहीं से इनके समीकरणों से, ठीक है, आपके पास हम शून्य ज्ञात करना सीखेंगे। आपके पास जैसे मैंने मन-, इसमें हम क्या करते हैं, इस जो समीकरण आपको बहुपद दी, सॉरी समीकरण क्या है, बहुपद जो दी गई है इसकी हम तुलना करते हैं ए एक्स की घात दो plus B x plus C से तुलना करने पर आपके पास ए कितना आ जाएगा, एक्स की घात दो के साथ यहाँ कोई अक्षर नहीं है तो एक, बी मीन्स एक्स के साथ तो एक्स के साथ क्या है माइनस दो, और सी आपका क्या हो जाएगा माइनस आठ हो जाएगा, ठीक है। अब हमें इस बहुपद के जो आपको दी गई है एक्स की घात दो माइनस दो एक्स माइनस आठ, इसके हमें शून्य ज्ञात करने हैं। इसके शून्य ज्ञात करने के लिए आपको क्या करना है, ए और सी की गुना मीन्स गुना करके आपके पास ए और सी की गुना करेंगे माइनस आठ आना चाहिए, ठीक है, और क्योंकि ये सी आपका माइनस क्या है तो गुण घटा करके, ठीक है, आपके पास बी मतलब माइनस दो आना चाहिए। अब गिनती के दो ऐसे अंक सोचने हैं हमें कि गुना करें तो आठ आए और घटाएं तो दो आए, तो आप देखें चार और दो, चार दूनी आठ और चार में से दो गए दो, ठीक है, आपको घटा करके माइनस का चाहिए बी, तो इसलिए बड़ी रकम माइनस की, छोटी रकम को हम क्या करेंगे प्लस की करेंगे। मतलब आपके पास यहां से क्या हो जाएगा एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस दो एक्स माइनस आठ। आपने पहले एक्स कॉमन निकाला तो एक्स माइनस चार, पिछले में से दो कॉमन निकाला तो एक्स माइनस चार, तो आपके पास एक्स माइनस चार इंटू एक्स प्लस दो, ठीक है, आपके पास ये आपके बहुपद के गुणनखंड बन गए। अब हमें क्या करना है, यहां से इसके शून्य ज्ञात करने हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको मानेंगे, माना एक्स माइनस चार इंटू एक्स प्लस दो बराबर में जीरो, तो आपके पास यहां से क्या बनेगा वो देखें, आप x माइनस चार को बराबर ज़ीरो रखेंगे या x प्लस दो को बराबर ज़ीरो रखेंगे, क्योंकि इन दोनों की गुना को हमने ज़ीरो माना है तो इसका मतलब दोनों में से कोई ना कोई एक गुणनखंड आपका ज़ीरो होगा या दोनों ज़ीरो होंगे, ठीक है। इस हिसाब से आपके पास x कितना आ जाता है, चार, ठीक है, या यहाँ से x कितना आ गया आपके पास माइनस दो, मतलब शून्य का आपके क्या बन गए, x बराबर में चार और माइनस दो। अब इन्होंने क्या कहा है, हमें साथ में इनके सत्यता की जांच भी करनी है हमें। हम सत्यता की जांच करने के लिए क्या करेंगे, शून्यकों का योगफल करेंगे, ठीक है, शून्यकों का योग फल योग योग करना है तो हमें चार और माइनस दो को हम जोड़ेंगे। चार और माइनस दो को जोड़ा तो दो बन गया, जो माइनस बी बटा ए के बराबर होगा। बी आपके पास कितना है, माइनस दो, माइनस दो बटा में एक। आपको इसको आगे कैलकुलेशंस करके दिखाने की जरूरत नहीं होती, ठीक है, करना भी चाहें तो चाहे सीधा डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं। माइनस माइनस प्लस हो गया तो दो बटा एक मतलब दो हो गया आपके पास, जो बराबर आ रहे हैं। ऐसे ही अब आपको क्या करना है, शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करना है, ठीक है, शून्यकों का गुणनफल। इसमें आपके पास क्या करना है, दोनों की गुना करनी है आपको। चार को माइनस दो से गुना किया आपने, माइनस आठ आ गया, जो सी बटा ए के बराबर होगा। सी आपके पास माइनस आठ है और ए आपके पास एक है, तो माइनस आठ बटा एक आपके पास क्या हो गया, माइनस आठ हो गया, ठीक है। इसके बाद हम क्या करते हैं, हमारे पास हमने इन सभी पहले क्वेश्चन के सभी भागों के अंदर आपको यही करना है। पहले आप बहुपद से उसके गुणनखंड ज्ञात करेंगे, फिर शून्य, फिर योग और गुणनफल से उसकी सत्यता की जांच करेंगे। अब आपके पास देखें इसके दूसरे भाग में हमें क्या करना होगा। दूसरे भाग में देखें आपके पास क्या दे रहा है आपको बहुपद, उसको देखते हैं। दूसरे पद भाग में हमें बहुपद दे रहा है आपको, बहुपद x की सॉरी चार एस की घात दो माइनस चार एस प्लस एक। तो इसमें आपके पास जो ये समीकरण बन जाएगी इसको हम एस के रूप में लिख लेंगे। हमारे पास ए एस की घात दो, ठीक है, plus B S plus C. तो तुलना करने पर आपके पास ए कितना हो गया यहाँ से चार, और बी कितना हो जाएगा आपके पास माइनस चार, और सी कितना हो गया आपके पास एक, ठीक है। अब बहुपद के आपने क्या करने हैं, इसके अंदर गुणनखंड बनाने हैं। चार एस की घात दो माइनस चार एस प्लस एक, ठीक है। इसमें आपको गुना करके क्या आना चाहिए, ए और सी की गुना करेंगे, चार को एक से गुना करके चार आना चाहिए, सी क्योंकि जोड़ के तो जोड़ करके, अगर घटा का होता तो घटा करके। आपका बी आना चाहिए, बी कितना माइनस चार, मीन्स गुना करें तो चार आए और जोड़ें तो चार आए, माइनस प्लस के निशान की हम बाद में बात करते हैं, ऐसा दो दो से पर ही हो सकता है, ठीक है, क्योंकि माइनस चार आना चाहिए तो दोनों माइनस के हो जाएंगे आपके पास, ठीक है। इसके आपके पास कैसे बनेंगे, चार एस की घात दो माइनस दो एस माइनस दो एस प्लस एक, ठीक है, ये आपके पास बनेगा। और अब इसी चीज के लिए आपके पास देखना आपको क्या हो जाएगा, हम पहले इनको ऑफ कर देते हैं, कर दिया हमने।
दो एस यहाँ से कॉमन निकला तो आपके पास क्या बचा? दो एस माइनस यहाँ से दो एस बाहर जा चुका है तो एक। अगले गुणनखंड के अंदर हमेशा ही अगली ब्रैकेट के अंदर आपके पास यही बनता है, ठीक है? तभी आपके पास कॉमन आ पाएगा। तो यहाँ से देखिए माइनस तो आएगा आएगा मतलब कुछ भी कॉमन नहीं निकला होगा एक। तो आपके पास दो एस माइनस एक, दो एस माइनस एक। अब हम क्या करेंगे, मानना हमने दो एस माइनस एक इंटू टू एस माइनस एक को ज़ीरो मान लिया तो आपके पास यहाँ से टू एस माइनस एक बराबर ज़ीरो या टू एस माइनस एक बराबर में ज़ीरो मतलब दोनों को अलग अलग लिखा। तो यहाँ से एस आपके पास एक उधर के प्लस का बटा में दो, एक उधर के प्लस का बटा में दो। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास दोनों ही शून्य के बराबर आ रहे हैं। मीन्स आप जो ग्राफ है आपके पास अपर और लोअर you form में जब अगर आप बनाने की कोशिश करेंगे तो उनका जो एक्स एक्स को जहाँ भी वो काटेगा वो बिल्कुल सेम रहेगा। जैसे आपने ग्राफ स्थिति के अंदर देखा भी होगा ग्राफों की स्थिति में, ठीक है? तो उसमें आपके पास बिल्कुल सेम डिटो मैटर रहना है इसके अंदर। तो इसका मतलब आपके पास शून्य क्या बन गया आपके? एस बराबर में एक बटा दो, एक बटा दो। अब हमें क्या करना है? शून्यकों का योग करना है पहले। तो दोनों को जोड़ दिया हमने। एक बटा दो में एक बटा दो जोड़ेंगे तो एक हो जाएगा। जो आपके पास किसके बराबर होगा? माइनस बी बटा ए के, ठीक है? इनका आगे मान भरकर दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं होती। आप सिंपल चेक भी कर सकते हैं। बी माइनस चार बटा माइनस चार और माइनस चार प्लस हो जाएगा तो चार बटा चार एक आपके पास आंसर आएगा। और गुणनफल मतलब दोनों की गुना गुना किया एक बटा चार हो गया, जो आपके पास क्या हो जाएगा? सी बटा ए के बराबर हो जाएगा। आगे की जो कैलकुलेशन आप करना चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसके लिए कोई ज़रूरत नहीं है हमें कैलकुलेशंस करने की। क्लियर? ऐसे ही अब हम देखेंगे हमारे पास हमारे तीसरे भाग में क्या कह रहा है। हम तीसरे भाग को देखेंगे, ठीक है? उसके अंदर हम इसके जो शून्य है उनको ज्ञात करेंगे। आपके पास इनके योगफल और गुणनफल को मिटा दिया जाएगा और आपके पास जो भी ये बहुपद दी गई है तीसरे भाग के अंदर वो लिखेंगे। तीसरे भाग में आपको देखें बहुपद दे रहा है छह एक्स की घात दो, ठीक है, माइनस तीन माइनस सात एक्स दे रहा है आपको, ठीक है। सबसे पहले तो हमें यहाँ पर जो तुलना करनी है वो ए एक्स की घात दो बी एक्स प्लस सी से करनी है। उसके बाद हमें करना क्या होगा, हम इसी बहुपद को स्टैंडर्ड फॉर्म के अंदर लिखेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्म का मतलब क्या हुआ कि आपने इनको छह एक्स की घात दो, फिर एक्स वाली टर्म लिखेंगे, सात एक्स माइनस के साथ माइनस यहाँ लिया, माइनस तीन है, इसको माइनस तीन यहाँ लिखेंगे, ठीक है, ताकि इससे तुलना करने पर आपके पास आसानी रहे। अब इन्हीं चीजों के आधार पर हमें क्या करना है, इनके मान ज्ञात करने हैं कि आपके पास क्या मान हो सकते हैं इनके। तो देखिए हमारे पास मान ए आपके पास क्या हो जाएगा छह, और बी कितना हो जाएगा माइनस सात, और सी कितना हो गया माइनस तीन, ठीक है। तो अब इसी आधार पर आपको बहुपद के क्या करने हैं, गुणनखंड बनाने हैं, छह एक्स की घात दो माइनस सात एक्स माइनस तीन, ठीक है। मतलब गुना करके आपके पास क्या आना चाहिए, छह तीन, ठीक है, माइनस अठारह, और आपका सी माइनस क्या है तो घटा करके, ठीक है, क्या आना चाहिए आपके पास बी मतलब माइनस सात। गुना करें तो अठारह आए, घटाएँ तो सात आए, ऐसा होगा नौ और दो में, नौ दूनी अठारह, नौ में से दो गए सात हमारे पास, ठीक है। अब हमें घटाकर बड़ी रकम माइनस माइनस का सात चाहिए ये तो बड़ी रकम माइनस की छोटी रकम प्लस की हो जाएगी। तो आपके पास क्या बनेगा, छह एक्स की घात दो माइनस नौ एक्स प्लस दो एक्स माइनस तीन। यहाँ से आपके पास छह छह और नौ, तीन के पहाड़े पर आते हैं तो तीन कॉमन आ जाएगा, एक एक्स कॉमन आया तो बचा क्या, दो एक्स, तीन दूनी छह एक्स माइनस तीन तीन नौ, तीन कॉमन। अगली ब्रैकेट के अंदर जैसे आपको पता ही है दो एक्स माइनस तीन होना चाहिए, तो मतलब इनमें से कॉमन क्या निकला होगा, प्लस का प्लस रहेगा ही रहेगा एक, ठीक है। तो आपके पास दो एक्स माइनस तीन और कॉमन यहाँ पर आपके पास क्या तीन एक्स प्लस एक, ठीक है, आपके पास ये चीज आ जाएगी। अब इसी आधार पर आपने क्या करना है, इसको हम क्या करेंगे, मानेंगे माना दो एक्स माइनस तीन गुना में तीन एक्स प्लस एक बराबर में जीरो। तो यहाँ से आपके पास क्या हो गया, या तो दो एक्स माइनस तीन जीरो होगा या आपके पास तीन एक्स प्लस एक बराबर में जीरो होगा। और यहाँ से आपके पास क्या बनेगा, इसका मतलब एक्स बराबर में तीन उधर प्लस का दो बटा में, ठीक है, एक उधर आपके पास माइनस का तीन बटा में, ठीक है। तो इसका मतलब आपके जो शून्य के हैं वो क्या बन गए आपके पास, ठीक है, तीन बटा में दो और माइनस एक बटा में तीन, ठीक है, ये आपके पास बन गए। अभी इन्हीं चीजों का हमें क्या करना है, योगफल और गुणनफल ज्ञात करना है। मीन्स तीन बटा दो प्लस माइनस एक बटा तीन, दोनों का लघुत्तम लेने जोड़ना है तो दोनों को लघुत्तम ले लेंगे, मीन्स दोनों की गुना तीन दूनी छह, इधर तीन तीन नौ माइनस दो को माइनस एक से किया माइनस दो, तो नौ माइनस दो कितना आ गया सात बटा छह, जो आपके पास किसके बराबर हो जाएगा माइनस बी बटा ए के, ठीक है। ऐसी शून्यकों का गुणनफल मतलब दोनों की गुना करनी है हमें, ठीक है। तीन से तीन कट गया, आपके पास क्या आ गया माइनस एक बटा दो, जो किसके बराबर हो जाएगा आपके पास सी बटा ए के बराबर हो जाएगा। आप देख भी सकते हैं सी कितना है माइनस तीन, ए कितना छह। अगर आप कैलकुलेशन आगे करना चाहें तो आपकी चॉइस है, आप चाहें तो कर सकते हैं, ठीक है, माइनस एक बटा दो। और यहाँ पर देखें माइनस बी कितना आपका माइनस सात, ठीक है, ए कितना छह, तो माइनस माइनस क्या होगा सात बटा छह, ठीक है। आप इसमें चाहें तो कैलकुलेशंस कर सकते हैं, चाहें तो आप इनको सिंपल छोड़ रख सकते हैं। ऐसे ही आगे देखिए हमारे पास, ठीक है, इसमें नेक्स्ट के अंदर हमें क्या करना होगा, किस प्रकार से हम इसको करेंगे। आपके पास जो चौथा भाग दिया गया है क्वेश्चंस का, इसमें आपको क्या कर रहा है वो चार यू की घात दो जो बहुपद दे रहा है हमें, ठीक है, वो चार यू की घात दो प्लस आठ यू दे रहा है, तो हमें क्या करना होगा, ए यू की घात दो plus B U plus C से तुलना करने पर, ठीक है, ये हो जाएगा आपके पास, इसका फोर्थ पार्ट हो गया ये। तो ए यहाँ आपके पास क्या आ गया, यहाँ से चार और बी कितना आ गया आठ और सी बिना यू की रकम है ही नहीं आपके पास, तो ये क्या होगी आपके पास ज़ीरो। ठीक है, तो अब हमारे पास इनके जब बहुपद के हमें गुणनखंड बनाने होंगे, क्योंकि इसके अंदर आपके पास सी नहीं है, ठीक है, तो इसके अंदर हमें गुना या जोड़ घटा देखने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर में क्या करना होगा, आप दोनों में से सिंपल चार you common निकाल दें। ठीक है, चार यू आपने कॉमन निकाला तो यहाँ क्या बचा, you plus दो। बस इस चीज को हम क्या करेंगे, मानना ज़ीरो के बराबर मान लेंगे। मानना चार यू आपके पास इंटू you plus two बराबर में आपके पास क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। अब यहाँ पर देखें, चार तो आपके पास ज़ीरो हो नहीं सकता, इसका मतलब या तो you zero है या आपके पास you plus दो ज़ीरो है। ठीक है, इसका मतलब यू तो ज़ीरो है ही आपके पास एक शून्य हो गया और दूसरा यू आपके पास माइनस दो। इसमें ज़रूरी नहीं होता कि एक आपके पास एक ज़ीरो हो, हो सकता है किसी कंडीशन पर दोनों भी ज़ीरो हो सकते हैं। तो इसका मतलब आपके शून्य क्या बन गया आपके पास, यू बराबर में ज़ीरो और माइनस दो। ठीक है, अब आगे हमें इनकी कैलकुलेशंस करनी है। इनकी कैलकुलेशंस को हम किस प्रकार से करेंगे, हमें जोड़ और गुना करनी होगी इनकी। ठीक है, अब गुना करनी है, योग करना है आपको, मीन्स पहले दोनों को जोड़ेंगे, ज़ीरो के अंदर माइनस दो जोड़ा तो कितना बन गया, माइनस दो, जो बराबर लिख देंगे माइनस बी बटा ए के, योगफल का फार्मूला। और गुणनफल, ठीक है, दोनों की गुना करेंगे, ज़ीरो को माइनस दो से गुना करेंगे तो आपके पास क्या आ गया, ज़ीरो आ गया, जो सी बटा ए के बराबर हो जाएगा। देखिए सी क्या है, ज़ीरो, ज़ीरो बटा चार ज़ीरो ये बनेगा, और बी क्या है आठ, माइनस आठ बटा में चार तो आपके पास माइनस दो ही बनेगा। ठीक है, इस प्रकार से आपके पास ये आपका फोर्थ पार्ट हो जाएगा बहुपद पहले क्वेश्चंस का। उनके गुणनखंड बना लिए, शून्य ज्ञात कर लिए हमने और फिर उनकी जाँच कर दी। ऐसे ही अब हमारे पास नेक्स्ट पार्ट देखेंगे हम, उसके अंदर हमें क्या कह रहा है ये करने के लिए, पाँचवें भाग के अंदर। ठीक है, पाँचवें भाग में देखिए आपको जो बहुपद दे रहा है वो आपके पास किस रूप में दे रहा है, टी की घात दो। ठीक है, आपको कह रहा है टी की घात दो माइनस पंद्रह। ठीक है, तो हमें क्या करना है यहाँ पर, ए टी की घात दो plus B T plus C से तुलना करने पर। ठीक है, इनसे तुलना करने पर हमारे पास क्या बना, ए आपके पास टी की घात दो के साथ कोई ऑप्शन नहीं तो एक, बी टी के साथ बी है, यहाँ टी के बी टी है ही नहीं अकेला तो ज़ीरो, और सी आपके पास क्या हो जाएगा माइनस पंद्रह। अब इस बहुपद के हमें क्या करने हैं, गुणनखंड बनाने हैं, टी की घात दो माइनस पंद्रह। देखो जब सी ज़ीरो हो तो आपके पास पहली दो रकमों से ही कुछ कॉमन निकालकर आप गुणनखंड बना सकते हैं, और अगर बी ज़ीरो हो आपके पास, <clears throat> ठीक है, तो आपके पास हमेशा ए की घात दो माइनस बी की घात दो का फॉर्मूला लगेगा। टी की घात दो वर्गमूल पन, इसको पंद्रह को हम वर्गमूल पंद्रह का वर्ग कर सकते हैं, मतलब ए की घात दो माइनस बी की घात दो का A minus B A plus B हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर मान लेंगे, माना टी माइनस वर्गमूल पंद्रह इंटू टी प्लस वर्गमूल पंद्रह बराबर में ज़ीरो। तो यहाँ से आपके पास टी कितना बना? मीन ज़ीरो बराबर माना तो आपके पास टी का मान निकालने के लिए पहला शून्य ज़ीरो होगा, गुणनखंड ज़ीरो होगा या दूसरा गुणनखंड ज़ीरो होगा। तो टी यहाँ से क्या बन गया आपके पास वर्गमूल पंद्रह और यहाँ से क्या बन गया टी माइनस वर्गमूल पंद्रह, ठीक है? मतलब शून्य का आपके क्या बन गए? टी के अंदर वर्गमूल पंद्रह इंटू माइनस वर्गमूल पंद्रह। अब हमें क्या करना है? इनका योग करना है। योग करने के लिए वर्गमूल पंद्रह प्लस माइनस वर्गमूल पंद्रह। तो प्लस माइनस को जोड़ेंगे तो ज़ीरो ही आएगा। ज़ीरो बटा एक आपके पास ज़ीरो ही बनना है। फिर गुणनखंड की बात, गुना की बात करनी है हमें। वर्गमूल पंद्रह गुना में माइनस वर्गमूल पंद्रह। तो माइनस प्लस माइनस को गुना करके माइनस वर्गमूल को पंद्रह वर्गमूल से गुना करके वर्गमूल 225 जो आपके पास वर्गमूल पंद्रह के बराबर ही होगा। ठीक है? सी आपके पास माइनस पंद्रह बटा एक तो माइनस पंद्रह ही बनेगा आपका। ठीक है? उसके बाद देखते हैं हमारे पास हमारा लास्ट, पहले क्वेश्चन का लास्ट भाग, ठीक है? इसके अंदर आपको बहुपद क्या दे रहा है ये, वो देखेंगे। इसमें हमें बहुपद दे रहा है आपका तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार, ठीक है? हमें जो बहुपद दिया गया है, तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार, हम क्या करेंगे? ए एक्स की घात दो plus B x plus C से तुलना करने पर, ठीक है? इससे तुलना करेंगे हम। तुलना करने पर क्या हुआ आपके पास? ए कितना हो गया? तीन, ठीक है? और बी कितना हो जाएगा? एक्स के साथ यहाँ कोई अक्षर नहीं तो माइनस एक, और सी कितना हो गया? माइनस चार। अब हमें क्या करना है? बहुपद के गुणनखंड बनाने हैं। तीन एक्स की घात दो माइनस एक्स माइनस चार, इसमें क्या करना होता है? गुना करेंगे हम, ठीक है? अच्छा हमने सी ज़ीरो की बात कर ली, बी ज़ीरो की बात कर ली। अगर ए ही ज़ीरो हो जाए तो आपके पास वो द्विघात बहुपद ही नहीं रहती, फिर वो रैखिक समीकरण बन जाती है आपकी, ठीक है ना? रैखिक बहुपद बन जाता है, जिसके अंदर आपके पास इस प्रकार से गुणनखंड उसके नहीं बनेंगे। आप उसको सीधा ही ज़ीरो बराबर मान निकाल रखकर शून्य ज्ञात कर सकते हैं। गुना ए और सी की, तीन को चार से गुना किया बारह, माइनस बारह आना चाहिए। सी घटा के तो घटा करके आपके पास माइनस एक आना चाहिए। आपके पास चार तीन बारह ये खुद ही बता रहे हैं, और घटाकर आपके पास चार में से तीन घटाया एक आएगा। लेकिन मुझे घटा माइनस का चाहिए, घटा का चाहिए तो बड़ी रकम माइनस की छोटी प्लस की, मतलब तीन एक्स की घात दो माइनस चार एक्स प्लस तीन एक्स माइनस चार। तो आपके पास यहाँ से तीन और चार में से कोई गिनती का अंक नहीं कॉमन निकल सकता, क्योंकि दोनों अक्षर किसी के पहाड़े पर नहीं आते, तो एक्स कॉमन निकालेंगे। तीन एक्स माइनस चार प्लस इन दोनों में से फिर कॉमन नहीं निकलेगा तो एक लिख देंगे, तीन एक्स माइनस चार, तो तीन एक्स माइनस चार इंटू एक्स प्लस एक, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसको तीन एक्स माइनस चार इंटू एक्स प्लस एक को ज़ीरो मान लेंगे। तो आपके पास इसका मतलब क्या हुआ है? या तो तीन एक्स माइनस चार ज़ीरो है या एक्स प्लस एक बराबर में ज़ीरो है, ठीक है? तो यहाँ से आपके पास क्या बनेगा? तीन एक्स माइनस चार ज़ीरो तो मतलब तीन एक्स बराबर चार तो एक्स क्या हो जाएगा? चार बटा तीन, या आपके पास एक उधर के किसको आ गया? माइनस एक मतलब शून्य का आपके क्या आगे? एक्स बराबर में चार बटा तीन और माइनस एक। अब हमें करना क्या है? शून्यकों का योगफल मतलब दोनों को हमें जोड़ना है, ठीक है? चार बटा तीन प्लस माइनस एक बटा एक मान लेंगे हम इसको। अब आपने क्या किया? इनका लघुत्तम लिया, तीन और एक का लघुत्तम तीन, ठीक है? ये चार का चार आ जाएगा, चार एकम चार कह लीजिए या तीन को माइनस एक से माइनस तीन, ठीक है? एक बटा तीन आ गया, जो आपके पास माइनस बी बटा ए के बराबर होगा। बी कितना माइनस एक, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, बटा में तीन, एक बटा तीन आपके पास आ गया, ठीक है? और फिर हमें क्या करना है? शून्यकों का गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल, ठीक है? इसको ज्ञात करेंगे हम, मतलब दोनों की गुना, चार बटा तीन गुना माइनस एक, ठीक है? आपके पास कितना बन गया? माइनस चार बटा तीन बन गया, जो सी बटा ए के बराबर होगा। अब सी कितना आपके पास? माइनस चार, ए कितना? तीन, माइनस चार बटा तीन आपके पास यहाँ बराबर हो गया। क्लियर? इस तरीके से आपका जो क्वेश्चन नंबर दो पहला है, दो पॉइंट दो एक्सरसाइज का, वो कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद देखते हैं हम हमारे पास हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह, सॉरी क्वेश्चन नंबर दो, उसका छठ पहले से लेकर छठे भाग तक, ठीक है। इसमें हमें क्या कह रहा है ये? हमें कह रहा है एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए, ठीक है, जिसके शून्यकों का योग और गुणनफल क्रमशः दी गई संख्याएँ हैं। मीन्स आपको क्या दिया गया? शून्यकों का योगफल, ठीक है, और गुणनफल दिया गया है। अब इनको हमने किस प्रकार से करना है उसके बारे में देखेंगे हम। शून्यकों का योगफल, मतलब हम इसको योगफल को एस भी लिख सकते हैं, ठीक है, जो आपको क्या दिया जाता है, फॉर्मूला जाता है माइनस बी बटा ए, ठीक है। योगफल लिख लीजिए या एस लिख लीजिए, वो एक ही बात है। वो आपको क्या मान दिया गया? एक बटा चार। उसके बाद हम देखेंगे शून्यकों का गुणनफल, ठीक है, शून्यकों का गुणनफल जिसको हम पी से लिखते हैं, उसका फॉर्मूला क्या है? सी बटा ए होता है। वो आपको कितना दिया गया? माइनस एक बटा एक। बटा में हम ज़रूर लिख लेंगे ताकि आपके पास इससे तुलना करने पर हमें मान भरने में आसानी हो, ठीक है। आपके पास जो हम कर रहे हैं फर्स्ट भाग कर रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम चल रहे हैं। अब इसकी हमें क्या करनी है, इसमें हमेशा ही आपका, क्योंकि यहाँ भी ए है ए है, तो निचला अक्षर बराबर होना चाहिए हमेशा, हर बराबर होना चाहिए। तो इसके लिए क्या करें, चार का एक तो बना नहीं सकते, लेकिन एक का चार बना सकते हैं। कैसे? ऊपर नीचे चार से गुना करके, माइनस चार बटा में चार आपके पास, ठीक है। तो अब इसमें हमें क्या करना होगा, माइनस चार बटा चार आ गया आपके पास, ठीक है। अब तुलना करने पर, ठीक है, हमें सिंपल लिख देना है, तुलना करने पर इनके मान लिखने की, तुलना करने पर ए आपके पास कितना हो गया? दोनों तरफ़ से देखिए चार और बी कितना हो जाएगा? ये माइनस बी बराबर होता है तो जो भी ऊपर मान हो उसका निशान बदल के लिख देंगे। प्लस का एक है, उसको माइनस का एक कर देंगे। और सी आपके पास माइनस चार। तो अब देखें द्विघात बहुपद आपकी क्या बनेगी? द्विघात बहुपद, ठीक है, वो आपके पास क्या होगी? ए एक्स की घात दो plus B x plus C बनेगी आपके पास, ठीक है। अब हमें क्या करना है? ए बी सी के मान भर देंगे। ए आपके पास चार है तो चार एक्स की घात दो, बी एक है तो माइनस एक एक्स, एक को लिखने की ज़रूरत नहीं होती, सी माइनस चार, ये आपके पास आपके क्वेश्चन का आंसर बन गया, ठीक है। <clears throat> ऐसे ही अब इसका दूसरा भाग देखते हैं। दूसरे भाग में हमें क्या दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ हमें क्या कर रहे हैं, जो बहुपद है, योगफल और गुणनफल है वो चेंज हो रहे हैं, उस चीज के कारण जो एबीसी के मान है वो भी चेंज हो जाएँगे आपके पास, ठीक है। और हमारा जो बहुपद है द्विघात बहुपद वो भी चेंज हो जाएगी। हमें शून्य का योगफल कितना दे रहा है, वर्गमूल दो दे रहा है बटा में एक, और गुणनफल दे रहा है हमें एक बटा में <clears throat> तीन। अब हर इसमें देखें आपके पास तीन है, उसमें एक है, तो एक को तीन बना देंगे हम। इसके लिए क्या करेंगे, ऊपर नीचे तीन से गुना, ठीक है, तीन वर्गमूल दो बटा में तीन। अब तुलना करने पर ए देखें तीन है आपके पास और बी आपके पास तीन वर्गमूल दो, ठीक है, तीन वर्गमूल दो। और मैंने आपको पहले ही कहा जैसे इसको, क्योंकि ये माइनस बी बराबर होता है तो बी का निशान बदल कर लिख देना है, प्लस क्या तो माइनस कर दिया। सी आपके पास एक, अब मान भर दें, ए आपके पास तीन एक्स की घात दो, बी माइनस तीन वर्गमूल दो एक्स और सी आपके पास एक, ये आपके पास आपके क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा, ठीक है, हमारे सेकंड भाग का। ऐसे ही अब देखते हैं हमारे पास नेक्स्ट हमारा थर्ड पार्ट, इसके अंदर हमें क्या कह रहे हैं, फिर शून्य चेंज हो रहे हैं आपके पास, ठीक है। इसमें शून्य देखिए आपके पास क्या कह रहा है आपको, उसके अकॉर्डिंग आपके पास क्वेश्चंस का आंसर चेंज हो जाएगा। क्या बनेगा हमारे पास वो देखते हैं। आपको योगफल दे रहा है जीरो और गुणनफल दे रहा है वर्गमूल पांच, ठीक है, बटा में एक तो हम लिख ही सकते हैं किसी भी अंक के, तो यहाँ पर आपके पास बटा में एक आपका बराबर है, तो सीधा ही तुलना करने पर आपके पास क्या हो गया, ए एक, बी आपके पास जीरो, प्लस माइनस का कोई चक्कर ही नहीं है, सी आपके पास वर्गमूल पांच आ जाएगा। ए एक है तो एक्स की घात दो बन गया, बी जीरो है तो खत्म हो गया, और सी आपके पास वर्गमूल पांच बन गया आपके पास, ठीक है। इस हिसाब से आपके पास शून्य बन जाएंगे आपके, क्लियर। अब ऐसे ही हमें आगे करना है हमारे पास कि उनका हमें क्या करना, ज्ञात करना होगा। फोर्थ चौथा भाग देखेंगे हम इसका, भाग चार, उसके अंदर हमें क्या करना है। भाग चार में आप देखिए आपके पास क्या चीज है, हमें वही योग और गुणनफल आपके चेंज हो रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग ही हमारे पास मान बनेंगे। योगफल आपको दे रहा है एक बटा में एक मान लेंगे, गुणनफल भी एक बटा में एक, क्योंकि बटा में आपके पास हर जो है वो बराबर है, तो तुलना करने पर ए एक हो गया और बी आपके पास एक है, इसको हम माइनस एक लिखेंगे, सी एक, तो आपके पास द्विघात बहुपद क्या बन गई, एक्स की घात दो माइनस एक्स प्लस एक, ठीक है, ये आपके पास आपकी द्विघात बहुपद बन जाएगी, क्लियर।
अच्छा इसके अंदर आपके पास जैसे तीसरे और चौथे भाग, इनके अंदर ज्ञात करने का, क्योंकि आपके जो योगफल गुणनफल दिए हैं वो परिमेय संख्या के रूप में ना होकर एक पूर्णांक के रूप में है, ठीक है? और तो इसी के कारण आप क्या कर सकते हैं इनको, योगफल द्विघात बहुपद ज्ञात करने का हम दूसरा मेथड भी यूज़ कर सकते हैं, द्विघात बहुपद, ठीक है? उसमें आपके पास ये चीज़ काम करने की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती, फिर हम ये काम नहीं करते इसके अंदर। आपका फॉर्मूला यूज़ होता है एक्स की घात दो minus S x plus P S मतलब मूलों का योगफल पी मतलब मूलों, शून्यकों का गुणनफल सॉरी एक्स की घात दो, आपके शून्यकों का योगफल कितना एक दिया गया तो आपने एक रखा एक्स हो गया, और पी आपके पास एक दिया गया, गुणनफल तो एक दिया गया तो आपने एक रख दिया, ये आंसर बन गया आपका, ठीक है? इसका दूसरा भाग तरीका बन गया आपके पास, क्लियर? अब इसी को हम आगे भी देखेंगे हमारे पास, देखें, हमारा पांचवा भाग, इसके अंदर हमें क्या करना होगा, उसके बारे में देखते हैं हम। आपके पास उसी के अकॉर्डिंग इनके मान भी चेंज हो जाएँगे, क्योंकि योगफल और गुणनफल आपको चेंज कर रहे हैं। दूसरे के पाँचवें भाग में देखिए आपको क्या कह रहे हैं, योगफल दे रहा है माइनस एक बटा में चार और गुणनफल दे रहा है एक बटा में चार। हर यहाँ बराबर है, इसलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। ये आपका क्या हो जाएगा चार, ठीक है, और बी कितना है माइनस एक है तो इसको प्लस एक लिखेंगे और सी भी एक हो जाएगा। तो आपके पास इनके मान भर दें, चार एक्स की घात दो, बी की जगह एक भरा तो एक एक्स लिखें या एक्स लिखें एक ही बात है, और सी की जगह एक, ये आपके पास आपके क्वेश्चन का आंसर बन गया, ठीक है। इनके अंदर आप इस फॉर्मूले का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर हमें फिर साथ में ध्यान रखना होता है कि कोई कांस्टेंट के मल्टीप्लाइज क्या बनेगा इसके अंदर, ठीक है ना। आपके पास जो समीकरण हम कहें वो एक के एक ऐसी वास्तविक संख्या बननी चाहिए जो इसके साथ वो उसको संतुष्ट उसको संतुष्ट करे, ठीक है। तो उस चीज से कंफ्यूजन ना हो, आप सीधा ही करें। जैसे आप इसके अंदर अगर मान लीजिए कर भी लेते हैं तो उसको गलत नहीं माना जाता। मान लो माइनस माइनस एक बटा चार एक्स आपने लिखा, फिर एक बटा चार, आप यहाँ तक छोड़ सकते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। और कई बार हम क्या करते हैं, इसको चार को मल्टीप्लाई करके भी कह देते हैं कि लिखा गया मैंने, ठीक है। वो आपके पास क्या है कि इस कांस्टेंट से मल्टीप्लाई किया गया, जो के था आपके पास वो चार था, जिसके कारण गुना करके आपके पास ये आया, ठीक है ना। क्योंकि मैंने आपको कहा कि वो के इंटू ए एक्स की घात दो plus B x plus C के रूप को, ठीक है, जो के के मान को संतुष्ट करना चाहिए। यहाँ आपने ऐसा नहीं है कि इस चार को लघुत्तम लेकर गुना किया, नहीं, वो जो के जिससे जो समीकरण को संतुष्ट करता था वो आपका चार था उसी चीज के कारण। और जब आप तुलना करने का काम कर रहे हैं तो इस के का आप संतुष्ट यहाँ भी कर रहे हैं, लेकिन इस चीज का आप ध्यान नहीं कर रहे हैं, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको तुलना करने वाले मेथड में ये कर सकते हैं और बहुपद का मान परिमेय संख्या के रूप में तो यहाँ तक छोड़ सकते हैं, और आगे अगर इस मल्टीप्लाई के रूप में भी लिख देंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपके आंसर को कभी भी गलत नहीं किया जाता है।
उसके बाद देखें आपके पास, क्योंकि दो मार्क्स का ही क्वेश्चन आना होता है ये, ठीक है, दो से तीन मार्क्स का क्वेश्चन आता है, जिस चीज के कारण आपकी के की संतुष्टि, के को मान बराबर करके दिखाया जाए, ऐसी डिमांड नहीं की जाती है, ठीक है। आगे देखेंगे हमारे पास इसका दूसरे क्वेश्चन का छठा भाग, इसके अंदर हमें क्या करना होगा, इसमें आपको क्या दे रहा है, शून्यकों का योगफल गुणनफल, योगफल दे रहा है चार और गुणनफल दे रहा है एक, तो बटा में एक तो हम मान ही लेंगे। अब क्योंकि हर बराबर हो गया तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। ए आपके पास एक हो गया और बी कितना हो गया चार प्लस क्या, तो इसको माइनस का चार लिखेंगे, सी एक, तो ए एक्स की घात दो हो गया, बी की जगह माइनस चार एक्स प्लस सी, और इस फार्मूले के अंदर रखेंगे तो एक्स की घात दो, योगफल क्योंकि सीधा ही चार दिया गया, माइनस चार एक्स हो गया, गुणनफल एक दिया गया, तो आपके पास ये आपकी द्विघात बहुपद बन जाएगी, ठीक है। ये आपके पास एक्सरसाइज 2.2 कंप्लीट हो जाती है। यहाँ हम थोड़ी सी एक बात और करना चाहेंगे साथ में, कई बार क्या होता है आपको क्वेश्चंस के अंदर सिर्फ शून्यकों का योगफल गुणनफल ना देकर डायरेक्ट शून्यक दिए जाते हैं, ठीक है। उसके अंदर उन क्वेश्चनों के अंदर हमें कैसे करना होगा, हम एक छोटा सा एग्जांपल लेकर उस क्वेश्चंस को देखते हैं, ठीक है। अपनी तरफ से मैं कोई भी एक एग्जांपल लिखता हूँ, उसके अकॉर्डिंग ही हम क्वेश्चंस को करते हैं। आपके ये ए बी सी के मान है जो उनको तुलना करने पर इनको हटा देते हैं, ठीक है। तो आपके पास क्या रहता है, मान लीजिए कोई भी एक जनरल एग्जाम्पल्स ले रहा हूं मैं, आपको क्या करता है वो शून्यक देता है एक्स बराबर में, ठीक है। शून्यक दिए हुए मान लीजिए आपको तीन और माइनस दो, ठीक है। तो यहां आपको शून्यकों का सबसे पहले क्या करना है, योगफल ज्ञात करना है। मींस आप योगफल ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे, दोनों को आपस में जोड़ेंगे। दोनों को जोड़ा तो कितना बना एक, आप एक को एक बटा एक लिख लें। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, शून्यकों का गुणनफल ज्ञात करना है। मीन्स तीन को माइनस दो से गुना किया कितना आ गया माइनस छह, तो इसको माइनस छह बटा एक लिख लिया, क्योंकि हर बराबर है। अब तुलना कर दी, तुलना करने पर ए कितना हो गया एक, और बी आपके पास यहाँ एक है तो इसको माइनस एक लिख लेंगे, सी माइनस छह। तो द्विघात बहुपद क्या बन जाएगी, एक्स की घात दो, बी आपके पास माइनस एक है तो माइनस एक्स, सी माइनस छह, ठीक है, ये बन जाएगा। ये चीज का स्पेशल ध्यान रखेंगे क्योंकि एग्जाम के अंदर आपके पास, ठीक है, एक्सरसाइज में आपको डायरेक्ट शून्यकों का योगफल गुणनफल दिया गया है, एग्जाम्पल में भी आपको शून्यकों का योगफल गुणनफल दिया गया है, क्योंकि उनके योगफल गुणनफल करना शून्यकों से, ठीक है, आप जानते हैं, तो इसलिए ज्यादातर चांस में क्या रहते हैं एग्जाम के अंदर आपको शून्यक दे देता है और द्विघात बहुपद ज्ञात करने के लिए कहता है, तो उसके अंदर हमें इस काम को जरूर करना है, ठीक है, तभी हम इस क्वेश्चन को हमारा सही माना जाएगा। Okay okay, thank you friends, thank you students. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों मित्रों इसको जरूर शेयर करें। किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम के लिए आप मुझे मैसेज कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर पे nine five four one two zero double seven three four, ठीक है, या और किसी आप मुझे कमेंट भी कर सकते हैं। और किसी अन्य प्रकार की प्रॉब्लम के लिए मैथमेटिक्स से जुड़ी हुई तो अभी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, कमेंट कर सकते हैं। आपको मेरे यूट्यूब चैनल्स पर nine to twelfth competition math, ठीक है, सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगी।
इनको अपनी वीडियो को अगर आपको अच्छी लगे तो अपने दोस्तों मित्रों से भी ज़रूर शेयर करें, ठीक है? और अगर आपने यूट्यूब चैनल्स को नहीं सब्सक्राइब किया है तो मेरे यूट्यूब चैनल्स को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। Okay, thank you friends, thank you students.